Guys, hope you all are doing great. So इस वीडियो में मैं कवर करने जा रही हूँ कुछ स्टॉक्स जिसकी हम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। मैंने कम्युनिटी पोस्ट पे आप लोगों से पूछा था कि ऐसे कौन से स्टॉक हैं जिसकी आप चाहते हैं कि मैं एक डिटेल्ड एनालिसिस वीडियो बनाऊँ। तो आप लोगों ने काफ़ी सारे नाम यहाँ पे लिखे हैं, तो सबका वीडियो बनाना तो पॉसिबल नहीं है, तो मैंने यहाँ पे कुछ स्टॉक सेलेक्ट किए हैं जिसका हम इस वीडियो में डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। और अगर वो स्टॉक्स आपके अभी इस वीडियो में कवर नहीं हुए हैं तो मैं कोशिश करूँगी कि हर वीकेंड में इस तरह के वीडियोस आपके लिए बनाऊँ। सो, अगर आप जिस भी स्टॉक का एनालिसिस चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में उसका नाम लिखकर ज़रूर बताएं, ओके। और ये केवल एनालिसिस वीडियो नहीं है, इन वीडियो से आपकी हेल्प होती है कि आप किस तरह से एनालिसिस कर सकते हैं, कैसे सपोर्ट लेवल्स आइडेंटिफाई करते हैं, कहाँ पे आपको बाइंग करनी चाहिए। सो बेसिकली ये सारी चीज़ें आप इन एनालिसिस वीडियो से सीख सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला स्टॉक मैं जो यहाँ पे कवर कर रही हूँ वो है Granules India. This is one of my favourite stock. Favourite इसलिए क्योंकि इस स्टॉक की ट्रेंडिंग स्टॉक है और जब ये एक बार ट्रेंड करना शुरू करता है तो काफ़ी लंबे समय तक तेज़ी दिखाता है। So this is the character of this stock. इसी तरह से हर स्टॉक का कुछ ना कुछ कैरेक्टर होता है। तो आप अगर बिगनर हैं तो आप एक लिस्ट बनाइए सात से आठ स्टॉक की, बहुत ज़्यादा स्टॉक्स मत शामिल कीजिए और उन्हें डेली बेसिस पे फॉलो कीजिए। जब आप डेली बेसिस पे उन स्टॉक्स को फॉलो करेंगे तब आपको पता चलेगा कि वो किस तरह से उनमें प्राइस मूवमेंट होता है, तेज़ी आती है तो किस तरह से आती है, बहुत तेज़ी से आती है या वॉलेटाइल ज़्यादा रहता है या धीरे धीरे बढ़ता है। तो हर स्टॉक का कुछ ना कुछ कैरेक्टर होता है, इसीलिए स्टॉक को समझना ज़रूरी होता है। अब समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप ट्रेडिंग करते हैं तो उस टाइम पे ट्रेडिंग डिसीज़न आपके लिए लेना काफ़ी आसान हो जाता है, क्योंकि आपने उस स्टॉक को लंबे समय से देखा है, आपने देखा है कि किस तरह से वो कब रिएक्ट करता है। तो इसीलिए एक लिस्ट बनाइए, कम स्टॉक्स रखिए, चाहे तो आप शुरुआत पाँच स्टॉक से कर सकते हैं, उसे धीरे धीरे बढ़ा के मैक्सिमम टेन स्टॉक्स तक जाइए, उससे ज़्यादा उसे शामिल मत कीजिए, ओके। तो इस तरह से आप किसी भी स्टॉक के कैरेक्टर को पहचान सकते हैं, ओके। सो वापस आते हैं granules इंडिया पे। सो, सबसे पहले हम monthly चार्ट देखेंगे, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करेंगे। सो, स्क्रीन पे आप देख रहे हैं monthly चार्ट। सबसे पहले स्ट्रक्चर देखते हैं। तो स्ट्रक्चर इसका हायर हाइस का है। सो, ये काफ़ी समय से तेज़ी में है। monthly चार्ट में अगर देखें तो इसने अपना पिछला लो अभी तक तो ब्रेक नहीं किया। अगर मैं यहाँ दो हज़ार आठ से देखूँ तो इसने हायर हाइज हायर हाइज यहाँ पे बनाए। इस टाइम यहाँ पे अगर आप देखें दो हज़ार चौदह से लेके दो हज़ार उन्नीस, तो करीब पाँच साल इसने रेंज के अंदर ज़रूर गुजारे हैं, पर पिछला लो यहाँ पर उसने ब्रेक नहीं किया। उसके बाद अगर आप देखें तो दो हज़ार उन्नीस, सितंबर उन्नीस से ये लगातार तेज़ी में है।
आप यहाँ पे कैंडल स्टिक्स भी देखें तो रिसेंट की कैंडल स्टिक यहाँ पे हायर हाई अभी भी बना रही है, तो अभी भी इस स्टॉक में तेज़ी बनी हुई है। मैक्रो स्ट्रक्चर, माइक्रो स्ट्रक्चर दोनों ही यहाँ पर तेज़ी का अभी भी बना हुआ है। ओके, लेकिन अब हमारा क्वेश्चन ये है कि फ़िलहाल हमें स्टॉक में क्या करना चाहिए। तेज़ी तो इसमें अभी भी दिख रही है, अभी भी ये ऊपर जा सकता है, तो हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए? क्या हम यहाँ पे फ्रेश पोजीशंस क्रिएट कर सकते हैं, लॉन्ग पोजीशंस क्रिएट कर सकते हैं? सो, यहाँ पे प्राइस स्ट्रक्चर देखेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि तेज़ी का है, ये तेज़ी आगे भी कंटिन्यू हो सकती है। अभी हमें प्राइजेस में कोई भी रिवर्सल के या फिर कोई भी वीकनेस के यहाँ पे कोई भी सिग्नल नहीं मिल रहा है। अब यहाँ पे मैं आरएसआई देख रही हूँ। आरएसआई अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो आरएसआई अगर monthly आरएसआई आप देखते हैं करीब 87 के आसपास है। ओके, सो आरएसआई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ओवरबॉट है और मैं इसको इसलिए यहाँ पे कंसीडर कर रही हूँ क्योंकि पिछली आरएसआई अगर आप यहाँ देखें नवंबर 15 में करीब करीब आरएसआई उसी लेवल के आसपास है। ओके, तो कहीं ना कहीं monthly चार्ट पे यहाँ पे ओवरबॉट हो चुका है। सो यहाँ पर फ्रेश पोजीशन आइडली मैं एडवाइस नहीं करूँगी। मैं यहाँ पे पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं यहाँ पे फ्रेश पोजीशंस नहीं लूँगी। ओके, लेकिन हाँ, अगर आपकी एग्जिस्टिंग ट्रेडिंग पोजीशंस हैं या इन्वेस्टिंग पोजीशन है तो आप उसको ट्रेल कर सकते हैं, क्योंकि ओवरबॉट का मतलब ये नहीं होता कि यहाँ से स्टॉक गिरना शुरू हो जाएगा या फिर इसमें हमें गिरावट देखने मिलेगी। इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे मोमेंटम में कमी आ रही है, हो सकता है तेज़ी की जो स्पीड है वो कम होती हुई नज़र आए या फिर स्टॉक एक साइडवेज ट्रेंड में चला जाए। ओके, तो फ़िलहाल यहाँ पे ओवरबॉट में फ्रेश पोजीशंस हम क्रिएट नहीं करेंगे, लेकिन अगर एग्जिस्टिंग है तो आप उसको ट्रेल कर सकते हैं। आप उसको ट्रेल कैसे करेंगे ये आप खुद डिसाइड कीजिए। आपका ट्रेल करने का तरीका अलग-अलग हो सकता है। कुछ लोग परसेंटेज वाइज करते हैं, यहाँ पे आ, कुछ लोग कैंडल स्टिक के बेसिस पे करते हैं कि ये जो आप monthly कैंडल देख रहे हैं इस कैंडल के लो के नीचे या फिर weekly कैंडल के लो के नीचे। सो, आप देखिए कि कौन सा स्टॉप लॉस सिस्टम आपके सिस्टम में फिट बैठता है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो नई पोजीशंस यहाँ पे क्रिएट नहीं करेंगे, लेकिन एग्जिस्टिंग है तो आप उसे आगे ट्रेल कर सकते हैं, क्योंकि चार्ट पे फ़िलहाल कोई वीकनेस नहीं है, जस्ट that यहाँ पे ओवरबॉट हो चुका है। क्योंकि अगर हम देखें नवंबर 15 में भी यहाँ पे आरएसआई करीब एटी, एटी या 90 के आसपास थी। यहाँ पे अगर मैं देखूँ, यस 90 के आसपास जब आरएसआई थी तब यहाँ पे हमने इसे साइडवेज होता हुआ देखा और थोड़ी सी गिरावट भी देखी। ओके, सो अब देखते हैं कि यहाँ पे स्टॉक में आगे क्या होता है। जो भी होगा यहाँ पे मैं अपने ग्रुप पे अपडेट कर दूंगी, बिकॉज़ ये स्टॉक मैं यूजुअली रेगुलरली फॉलो करती हूँ। सपोर्ट देखते हैं कि सपोर्ट यहाँ पे हमें कहाँ मिलता है। तो monthly चार्ट पे जो सपोर्ट आपको मिल रहा है वो 160 के आसपास मिल रहा है। सो, ये एक एरिया है जो काफ़ी टाइम तक स्टॉक ने होल्ड किया था, उसके बाद जब ब्रेकआउट हुआ तो ये काफ़ी अच्छा हमें ट्रेंडिंग मूव भी इसमें देखने को मिला।
तो अगर आप यहाँ देखें, अभी करंट प्राइस 386 का है और सपोर्ट यहाँ पे 166 का है। अब यहाँ तक आएगा नहीं आएगा फ़िलहाल हमें नहीं पता, लेकिन सपोर्ट जो हमें दिख रहा है वो पहला सपोर्ट monthly चार्ट पे 161 के आसपास ही दिख रहा है। ओके, तो उस केस में दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो ये यहाँ तक स्टॉक आएगा तो इस लेवल को आप ध्यान में रखें, लेकिन ज़रूरी नहीं है ये यहाँ तक आए। तो उस केस में क्या हो सकता है, स्टॉक अगर साइडवेज हो जाता है तो स्टॉक यहाँ पे कहीं भी जिस भी लेवल पे वहाँ तक अगर थोड़ा रिट्रेस करता है तो एक नया सपोर्ट क्रिएट कर सकता है। तो आप यहाँ पे वेट कर सकते हैं नया सपोर्ट क्रिएट होने के लिए, या फिर ये जो आप सपोर्ट देख रहे हैं, सो फ्रेश पोजीशंस नए सपोर्ट क्रिएट होगा स्टॉक में तब ली जा सकती हैं, या फिर ये जो आप सपोर्ट देख रहे हैं 166 का, इसके आसपास ली जा सकती हैं। weekly चार्ट की बात करते हैं। सो weekly चार्ट पे अगर हम यहाँ देखें, weekly चार्ट की आरएसआई भी यहाँ पे आप देख सकते हैं 80 के आसपास है। और यहाँ पे अगर हम देखें कैंडल स्टिक यहाँ पे थोड़ी सी स्पिनिंग कैंडल बनती हुई नज़र आ रही है, इंडिसाइजिव कैंडल्स यहाँ पे बनती हुई नज़र आ रही हैं, जो इंडिकेट कर रही हैं कि यहाँ पे जो मोमेंटम है ऊपर तेज़ी का थोड़ा स्लो होता जा रहा है। ओके, सो ये लेवल्स यहाँ पे monthly support 161 के आसपास है और weekly लेवल पे हमें यहाँ पे एक सपोर्ट दिख रहा है, तो ये लेवल्स मैं यहाँ मार्क कर देती हूँ। ओके, सो weekly चार्ट पे आपको जो सपोर्ट मिलता है वो करीब 300 के आसपास मिल रहा है। ओके, सो इस लेवल पे आप ध्यान रख सकते हैं कि किस तरह का प्राइस एक्शन रहता है। और उसके बाद हम चलते हैं daily चार्ट पे। ओके, सो daily चार्ट पे आप देख सकते हैं सपोर्ट और क्लियरली आप देख सकते हैं यहाँ पे रेसिस्ट किया था, उसके बाद दो बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, तो ये एक इम्पॉर्टेंट लेवल है 300 का, तो इसके आसपास आप प्राइस एक्शन को ज़रूर नोटिस कीजिए। और अब यहाँ पे अगर आप आरएसआई देखें तो daily चार्ट पे यहाँ पे आरएसआई में आपको डाइवर्जेंस दिख रही है, ये देखिए, है ना, प्राइजेस हायर हाई बना रहे हैं लेकिन आरएसआई में हमें लोअर हाइज यहाँ पे बनते हुए दिख रहे हैं। डाइवर्जेंस यूजुअली मैं कंसीडर नहीं करती हूँ, लेकिन अगर आपका हायर टाइम फ्रेम ओवरबॉट है और उस केस में आपकी लोअर टाइम फ्रेम पे डाइवर्जेंस आ रही है तो आपको वहाँ पे थोड़ा कॉशियस हो जाना चाहिए। उस केस में आपको थोड़ा करेक्शन स्टॉक में देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल यहाँ पे अगेन सेम हमारा जो वर्डिक्ट रहेगा कि अगर आपकी एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो आप उसको ट्रेल करिए स्टॉप लॉस के साथ। कोई भी नई तेज़ी की पोजीशंस यहाँ पे मैं एडवाइस नहीं करूँगी, उसके लिए आप ये दो लेवल्स ध्यान में रखिए, 300 का लेवल और एक लेवल यहाँ पे अगर मैं daily चार्ट की बात करूँ सो, ये लेवल आप जो देख रहे हैं करीब 200 के आसपास, ये भी एक अच्छा सपोर्ट है। तो यहाँ पे देखते हैं कि किस तरह का आगे प्राइस एक्शन रहता है। फ़िलहाल ओवरबॉट है, डेली चार्ट पे डाइवर्जेंस है, तो आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखिए। और आपके क्या व्यूज़ हैं स्टॉक से रिलेटेड मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर आप ज़रूर बताएं।